बच्चों को जाना पड़ता था तो दो तीन प्रकार की कठिनाई थी कि एक तो जो स्कूल था उस स्कूल का सेंटर दूसरी जगह होता था, और दूसरी बात ये कि जो बच्चे अपने घरों पर चले गए हैं उनको अब अपने स्कूल में आना है और स्कूल के बाद फिर उस केंद्र में जाना है, तो ये बच्चों की बहुत बड़ी परेशानी थी और कठिनाइयाँ थी। तो इसलिए हम लोगों ने दोनों बातें की हैं। एक तो जितने भी स्कूल हैं वो स्कूल ही उनके सेंटर हो जाएंगे, तो एक तो बच्चों को ये बड़ी सुविधा मिली और उनके अभिभावकों को जो तनाव रहता था कि दूसरी जगह उनको बच्चों को लेकर के पहुंचना है, बच्चों को दूसरे स्थान पर परीक्षा देने के लिए जाना है, तो एक तो ये कठिनाई दूर हुई है। दूसरा, जो बच्चे अपने अपने प्रदेशों में चले गए हैं, अपने अपने जिलों में चले गए हैं और विभिन्न प्रदेशों के बच्चे विभिन्न प्रदेशों में पढ़ रहे थे, तो उन बच्चों के लिए भी फिर उनको आना पड़ता वापस, और पहले वहाँ आते और फिर सेंटर में जाते। तो अब हम लोगों ने ये तय किया है सीबीएसई बोर्ड ने कि जो बच्चा जिस प्रदेश में है और जिस प्रदेश के जिस ज़िले में है, वो बच्चा, वो छात्र छात्रा अपनी सूचना अपने स्कूल को देगा और स्कूल सीबीएसई बोर्ड को देगा सूचना कि वो बच्चा कहाँ पर किस जनपद में है और उसका निकटस्थ स्थान वो उसी जनपद में कौन सा उसको दिया जाए, ताकि सुविधाजनक तरीके से वो अपनी परीक्षा दे सके। और सेंटर भी हमारे दो से तीन गुना ज़्यादा बढ़े हैं, लगभग बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार सेंटर अभी होंगे जहां बच्चे ये परीक्षा देंगे, जबकि ये संख्या पहले बहुत कम।